आज आपने पढ़ेंगे सोशल साइंस इसका फास्ट पार्ट है हिस्ट्री आवर पास्ट चैप्टर नंबर फास्ट है मेजर डेवलपमेंट डियूरिंग 18th सिंचुरी आप लोग अपनी बुकों को साथ में खोलें और मैं आप पहले इसको रीड करूंगा फिर आपको समझा ऐसे अपन दीरे दीरे साथ साथ पढ़ेंगे सो आप लोग भी अपनी बुक को साथ में खोलें के रखें सो स्टार्टिंग में जो अपन स्टार्ट करते हैं तो इसमें बताया गया है वोल्ड हिस्ट्री चैन बी कन्विनेंटली डिवाइड इंटो थ्री पेरियर that theidir is a way to the protectorized by some distinct feature the ancient age witnessed the emergence of man as a thinking innovation and creative beam this laid the foundation for the great civilization such as Greek Egyptian Roman civilization that thereizh the outstanding feature of the medieval period are monarchy and a subjugation of a common people a system known as feudalism where the upper class prospered at expenses of the masses so इसमें बता रहा है कि world history जो है ये जो लिखा है जैसे world history जो है ये तीन पार्ट में divide ancient, medieval and modern ओके, तो ये तीन पार्ट में पूरा history divide है ancient, medieval and modern जब अपन ancient बोलेंगे तो ancient वो पार्ट होता है जहां पे early mans वगरे के बारे में अपन पढ़ते हैं और आज से 10,000 साल पहले के बारे में जब अपन पढ़ते हैं तो अपन इसको ancient बोलते हैं, जब अपन medieval पढ़ते हैं तो अपन इसको आज से कुछ 2000 साल पहले 1500 साल पहले के बारे में जब अपन पढ़ेंगे तो उसके बारे में जब पढ़ेंगे तो उसको अपन बोलेंगे मेडाइवल और modern जब बोलेंगे जब modern history हम पढ़ रहे हैं यह बोलेंगे तो इसका मतलब होगा जब आजादी के time के बाद जब around 18,000 से लेके आज तब का time को अपन बोलेंगे modern history So, इस सारे जो period है, पूरा history है, इन तीन period पार्ट में डिवाइड हुआ है, उस ancient, medieval and modern So, इसमें जो stages हैं, वो अलग-अलग तरीके से defined हैं, इसमें बताया है कि अलग-अलग characterized है तो इसमें क्या है कि इस ancient time जो है, जो लिखा है यहाँ पे ancient time witnessed the emergence of man as a thinking, innovative and creative being जो ancient समय था, जो सबसे पुराना समय था, उस time इनसान उबर के आया, जो जादा सोचता था जो नए तरीके से सोचता था, creative था, कि फत्तर से उठा के उसने wheel बना दिया और उस जमाने के resources use करकर के अपने different-different tools बना लिए उन सब को, उन सब की जो भी चीज़े हैं यह ancient से related है और अपन यह सब देखते आ रहे हैं तो इस चीज़ों ने एक foundation बनाया एक नए civilization का, जैसे कि civilization मतलब अपन एक नया रहन सहन का जो एक नया foundation बनाया तो अपन यह सब civilization कहां देख सकते हैं, Greek civilization है, Egyptian civilization है, Roman civilization है जैसे कि आप लोगों ने कभी पढ़ा होगा, इंडन civilization के बारे में पढ़ा होगा, वैसे ही ऐसे ही यह तीन civilization थी, Greek civilization, Egyptian civilization and Roman civilization So, यह जो तीन civilization है, यह in history के time पे, बहुत पुराने समय पे, बहुत बड़ी, बहुत अच्छे से बड़ी और बहुत famous होई So, इसके बारे में देखा है, the outstanding feature of the medieval period are monarchy and a subjugation of a common people अब ancient के time में अपने पढ़ा, कि यहाँ पे यह Greek, Egyptian and Roman civilization थे, but medieval period के time में अपने क्या देखा, monarchy मलब राजाओं का राज देखा, कि जब बड़े बड़े राजा आए, और क्या बोलते हैं, छोटों को दबाया गया, और उनके मदद से एक system बना, इस system को अपन बोलते हैं feudalism, जहाँ पे एक आदमी राज करता है, छोटे आदमियों से काम करवाता है, उसको अपन कहते हैं feudalism, यह लिखा है word feudalism, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, बड़ा आदमी हमेशा बढ़ता जाता है, छोटा दपता जाता है, छोटों से काम कराया जाता है, छोटे होते हैं, उनको अलग-अलग काम दिया जाता है, सैनिक बना दिया जाता है, या पीसिंट बना दिया जाता ह अपने खेतों में काम करा जाता है. और बड़े लोगों क्या करते हैं? राज करते हैं उनके उपर. As a king और उनके जो राजा होते हैं, वो इस तरीके से उनके उपर काम करा जाता है. So, आगे बढ़ते हैं. तो फिर इस समय के major development क्या था है? माल इस समय के time पे major development क्या थे तो the major, the medieval period in Indian history end with the decline of a Mughal empire जो medieval period है वो जब कब खतम हुआ जब Mughal empire खतम हुआ Mughal empire सब को पता है कब के बारे हम बात करते है जो अकबर, अकबर, हुमायू इन सब के बारे में जो period है इस सब को पन कहते है Mughal period तो जो ताज महल बना था किस period में बना था भोलेंगे तो आपको बताना मughal period का एक architecture है ठीक है So, while India was stepping up to the threshold of a modern phase in its history remarkable changes were taking place in a world जब India एक नए step में फेस कर रही थी जब Mughal Raj खतम हो रहा था अंग्रेज Raj बिटिश Raj शुरू हो रहा था इंडिया में तो वर्ल्ड एक बहुत नया तरीके से बदल रही थे ठीक है It is useful to know about this global development specially those in England and Europe Since India came under British domination during this period अब इंडिया का influence in सब चीजों में रहा इंडिया अंग्रेजों के अंडर रहा जो ब्रिटेन और इंग्लेंड अपन कहते हैं और यूरोप बहुत सारे यूरोपन कोलोनीस भी इंडिया में रही है जैसे कि डच है पोर्तुगेस है यह सारी फ्रेंच है और इंग्लेंड तो रहा ही रहा है ब्रिटेश इंडिया में अपना राज बनाया है इन लोगों ने इनके वजे से इंडिया में भी बहुत सारी चेंज़स देखने को मिले तो क्या-क्या चेंज़स थे वो वो देखते है तो चेंज़स इन यूरोप तो मेडाइवल पिरिट ऑफ इंडियन यूरोपियन हिस्ट्री वास कैटेग्राइज़स बाइड़ सीडियस ओफ सोशियो पॉलिटिकल ट्रांस्फोरमेशन अपन को मेडाइवल पिरिट देखना है यूरोपियन हिस्ट्री अब यूरोप कहा है आपको पता लगाना है तो आप जैसे स्क्रीन पे देख रहे है ये जो मैप आपको सामने दिख रहा है एक एशिया है एशिया मतलब जहाँ आपन रहते हैं ये यूरोप है ये नौर्थ अमेरिका है ये साउथ अमेरिका है और ये आफरिका है ओके ये पूरा यूरोप है तो आप एक एक चीज़ देखो यहाँ पर सबमें लिखा हुआ है कौन सा कॉंटिनेंट क्या क्या है यूरोप की जब बात करेंगे ये ये नौरीज अमेरिका है तो आपन इस एरिया मैं ये यूरोप वले एरिया के हिस्ट्री के बारे में बात कर रहा है जाए यहाँ पर जब चेंज की बात करते हैं तो जब समय बदला तो दीरे दीरे हर तरीके से इंसान को जाँज देखने को मिला कि हर जगा चेंज आया पहले इंसान दिवाल पे पेंटिंग बनाता था वाल पेंटिंग बनाता था केव में पेंटिंग मनाता था आपने देखा भीम बैटिका में केव पेंटिंग है फिर दीरे दीरे उस पेंटिंग में कितना सुधार हुआ ता इस समय तक, इस समय तक लोगों में कितना एक नया तरीकी का टैलेंट डिवलप हो चुका था, इसके बारे में यहां पर बात हो रही है So, और एक दिखाए है यहां पर The Crusade, the holy war between the Christian and a Muslim had far-reaching effects on European feudal societies एक, एक Crusade था, जहां पर एक war, एक Crusade जो लिखा है यहां पर the Crusade, इसका मतलब है एक war था, इसमें Christians का war था Muslim से So, इस war ने भी पूरी Europe को बदल के रख दिया So, the most important impact, the most important impact was the expansion of trade that resulted from the contact between Europe and Islamic Empire तो Europe एक जगा था, अब Islamic Empire कहा था यह बात हो रही है तो आप देखोगे, आज के टाइम पर बहुत सारे Muslim countries हैं जो Saudi Arabia, जो आज कंट्री है और उसकी उपर बहुत सारी कंट्रीज है, इरान, इराक यह सब पहले अलग-अलग नहीं हुआते थे एक empire था बहुत बड़ा, मुगल empire ओ स्री, इस्लामिक empire तो यह इसराइल, पिलिस्टीन, यह सब मिला के एक बहुत बड़ा empire था जो आज different pieces में तूटके Saudi Arabia बन गया, Dubai बन गया UAE बन गया, इन सब pieces में divide हो चुका है तो इसके बारे में दिया है कि Europe इनके साथ trade बढ़ गया इस समय में, जब Europe का trade, इसलामिक empire की तरफ बढ़ गया The major outcome of this trade was the emergence of independent trade network इस समय का major outcome क्या था, कि यहां पर trade बहुत ज़्यादा बढ़ गया independent trade भी बढ़ गया और यहां पर result क्या हुआ, merchant और artisans बहुत सारे बढ़ गया merchant क्या होते है, जो आदमी नए नए चीज़ों को sell करता है मतलब sell, कोई आदमी कुसी चीज़ को बेशता है, तो अपन उसको merchant बोलते हैं ठीक है, businessman होते है, merchant होते है artisans क्या होते है, artisans मतलब artist लोग, तो artist सिर्फ बनाने drawing बनाने, painting बनाने वालों को artist नहीं बोलते हैं, music बोले को भी artist बोलते हैं, कोई poem लिखता है, उसको भी artist बोलते हैं, कोई dance करता renaissance, इसका नाम है the renaissance, okay आप पड़ोगे, तो यह बहुत बड़ा एक Europe में change था, the renaissance तो इह है change क्या था the middle age 400 to 1500 CE, ended in Europe with the growth of renaissance a cultural movement that began in Italy, from its birthplace in Florence, it went to the cover it went on to cover the rest of Europe by the 16th century renaissance means rebirth renaissance का मतलब क्या है rebirth, as such it saw the rebirth of classical idea and theme that had long dormant in Europe अब देखिए, the middle age की बारे में जो बात कर रहा है, यह 400 to 1500 CE पर हुआ है अभी CE बोजोगे तो क्या बोलेंगे इसको अपन बोल सकते हैं current era, Christ era और आप इसको यह मान लो कि अभी जो आपका time चल रहा है, तो current अभी क्या चल रहा है, 2021 तो अपन बोलेंगे 2021 CE current era, यह Christ era तो यह इसको एक denote करने का time है, तो middle age कब था 400 से लेके 1500 CE तक को अपन middle age बोलते हैं स्थिके, यह middle age था इसको जैसे middle age कतम हुआ, renaissance start हुआ world में, अब renaissance मैं बताता हूँ क्या है, अब renaissance इसमें आपको दीरे दीर आपको समझ में आएगा, पहले आप यह देखें तो मैं आपको समझाता हूँ तो middle age 400 to 1500 CE ended in Europe with the growth of renaissance अब इसमें क्या हुआ, renaissance के growth हुआ इस time में, middle age खतम होते से ही, renaissance का growth होने लगा, अब renaissance क्या है cultural moment था, जो लिखा है यहाँ पर कि renaissance एक cultural moment था जो इटली से शुरू हुआ, इटली एक शहर है यूरोप में, यूरोप आपने जैसे अभी देखा था मैं आपने, यूरोप में एक शहर है, इटली नाम से इटली में एक शहर है, जिसका नाम है Florence, इटली एक country है country के अंदर एक शहर है, Florence इसे, Florence में इसका जनम हुआ यहाँ पर इटली बहुत बड़े-बड़े आर्टिस्टों का एक country था, जहाँ पर बहुत दुनिया के सबसे best artist रहते थे Michelangelo, यह जो आपको image दिख रही है, जिसने image मनाया, यह और इस जमाने के बहुत सारे लोग थे, जो उस जमाने में इटली में रहते थे, तो एक अलग तरीके का environment था है इटली में, जो आर्टिस्टों को बहुत promote करता कि वहाँ पर बहुत अलग अलग तरीके से artist डेवलप हुए, आए, तो यहाँ पर रहे, अब जब दुनिया में इनको European का contact हुआ अलग अलग जगा, जैसे ही लोग ने जब Islamic empire के पास पहुँच है, इनने देखा यहाँ पर भी जरुवत है, तो यह लोग दुनिया में फ्याल गएं ओके, सो उसको बोलते हैं अपन renaissance, ठीक है, क्योंकि यह समय दुनिया में art का एक बहुत बड़ा development हुआ है यहाँ पर art, जिते भी दुनिया में जो भी artist है, उन लोगों ने नईनी चीजें सीकी Europe से इसलिए अपन इस समय को कहते है the renaissance, the rebirth ठीक है, renaissance means rebirth, as such it saw the rebirth of a classical idea and theme that had long been dormant in Europe so, renaissance actual में क्या था कि Europe में जो इतने साल तक जो art जो खतम हो गया था उसका एक rebirth हुआ middle age के बाद, यह जो middle age के यहाँ पर लिखा है, 1500 के बाद इसमें एक change आया, यहाँ पर, Europe में different different जगा पर, अपन को नए नए artist मिले so, जो बहुत साल से यह चीजें खतम हो गई थी, उसका क्या हुआ rebirth, इसलिए अपन कहते हैं इसको renaissance, अब art क्या था यह art, इस दुनिया में आप एदिए art बोलते है क्या है, तो art का मतलब सिर्फ drawing, painting नहीं होता है कोई आदमी गाना गाता है, कोई आदमी song होते हैं, वो भी एक art होता है किसी का गाना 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 एक तरीके का art होता है, singing एक तरीके का art होता है poem एक तरीके का art होता है तो अलग-अलग dormant मतलब होता है जो चीज बहुत साल तक बंद रहता है उसको अपन कहते हैं dormant ठीक है सो इसका मतलब क्या last line का As such it was the rebirth of classical idea and theme that had long been laying dormant in a Europe मतलब ये एक classical idea का फिर से rebirth है जहां पर बहुत सारे ideas थे जो उनलोग के classical जो पहले ही उरोप में बहुत famous था उसका फिर से पुनर जनम हुआ उसको अपन और जो बहुत साल तक dormant पड़े हुए थे मतलब बंद पड़े हुए थे उसका फिर से जनम हुआ उसको अपन कहते है Renaissance Okay So in medieval Europe the church allowed very little freedom of thoughts to the individual This kind of suppressed environment inspired many people in Europe to think for themselves and to boldly question the authority of established questions This upsurge of public sentiments to advance human knowledge was accelerated by Gutenberg printing press whose impact gradually eroded the church church stranglehold over literacy while a handwritten Bible took a year to produce a mechanical press could kern out Bible at a rate of one a day Soon the monk and the privileged aristocracy lost their monopoly over literacy and knowledge अब इस समय में क्या हुआ इस समय क्या हुआ करता था यूरोप पूरा एक धरम गुरूओं के दुरा चराया जाता था So Church के दुरा दिये गए सारे जित्ते भी Rules, Law थे सब को Church के दुरा दिया जाता था So यहां पे धरम से हटके किसी को कुछ सोचने नहीं दिया जाता था कि Science नाम के कोई चीज नहीं होती है So यहां पे जब लोगों उन्हें धरम के खिलाफ सोचना शुरू करा, धरम से हटके सोचना शुरू करा Science के बारे में कि अच्छा Astronomy भी चीज होती है जो Astronomy का मतलब होता है The Science of Heavenly Bodies तो जो आस्मान में आप देखते हैं, तारे देखते हैं, मून देखते हैं, सन देखते हैं, इन सब की Studies को अपन क्या करते हैं, Astronomy So यह जो Science है, इन सब को भी आगे बढ़ाया है So यहां लिखाए, in medieval time, Church allowed very little freedom, बहुत कम freedom इंसानों को देता था इंडी जो लोग को Church पगे रहे हैं, जो बहुत उस टाइम यूरोप में बहुत famous जो धरम गुरू लोग थे बहुत कम thoughts और expression allowed करते थे लोगों को, कि आप लोग ज़्यादा नहीं सोचोगे, धरम ही सब कुछ है, यह इत्ता सब कुछ सिखाते थे दीरी दीरी लोगों को समझ में आया है कि Religion से हटके भी होता है, Science भी एक चीज होती है, और वहाँ से development चाले हुगा तो यहाँ पर एक जो kind of suppression था environment में, बहुत सारे लोगों को, suppression मतलब कहता है, suppressed मतलब दबाना, जहाँ जब लोगों को दबाया गया कि आप इससे आगे नहीं सोच सकते, इस चीज ने लोगों को inspire किया कि कुछ जादा सुख करें अपन, इससे हटके करें और अपने कुछ नया सोचें, तो लोगों ने अपने आप से सोचना शुरू करा, और all question करने लगे authorities को, कि ऐसे से laws क्यों होते हैं, अब दुनिया गोल है तो क्यों है, तारा चमक रहे हैं, तो क्यों चमक रहे हैं, मून अपन से है, दूर है, कितने दूर हैं, तो इन सब कुशनों को जानने की printing press है, इस सबसे पहली यूरोप की printing press में से एक है, उस जमाने में books को हाथ से लिखा जाता था, आज आपके पास जो सामने book रखी है, इसमें कितने pages हैं, आप देखोगे, तो more than 150 pages है, ओके, तो उस जमाने में इस book को लिखना रहता था, तो एक आदमी बेटके इसको हाथ से लिखता था, तो glutenberg printing press आने से क्या हुआ, कि इस book को अब print करा जाएगा, तो उसके आगे लिखा है, तो उस जमाने में books नहीं हुआ करती थी, तो लोगों को सीखने के लिए क्या था, सिर्फ चर्च या तो फिर धरम ही सिखा सकता था, तो उस जमाने में ना किताबें होती थ तो जब से ये book आया, तो उसके बाद से religion बगरे लोगों ने कम सोचना शुरू करा, अब नई नहीं किताबे मार्केट में आ गई थी उस समय, कि अब science के बारे में किताब आ गई थी, किसी ने अपना idea share किया था, कि अच्छा अपन अर्थ गोल है, क्यों है, तो उसके बारे बाइबल लिखने के लिए, एक साल लगता था, एक mechanized press, जो उपर एक Lutenberg printing press था, वो एक दिन में ये Bible लिख सकता था, ये Bible बहुत मोटी किताब है, उसको आप देखेंगे, तो इसको ये उस समय आप देखेंगे, तो उसको हाथ से लिखने में एक साल लगता था, एक Bible को बन लिखने में एक दिन ही लगता था, तो सून दप मौंक, मौंक मतलब होते हैं सादू, सादू संथ, एन दप प्रिवलेज अरिस्टोक्रेसी, अरिस्टोक्रेसी मतलब जो राजा, महाराजा, वो बड़े-बड़े लोग जो जो होते थे उस जमाने के, तो उन लोगों की जो म किताबे सस्ती है क्योंकि जब ज़्याद में किताबे सादोरगी से बनने लगी तो एक दिन में एक धाइब बनने लगी आप देखो कितनी प्यारी पेंटेंग है So next page पे चलते हैं और अर्थ And no one had any business to curtail another's right Some of the great artists of this period was Leonardo, Michelangelo, Cellini, Rubin, Botticelli, Vermeer, Rambard and Raffaele Okay Now what is given in this period That this age, new age, it was related to this period This phase in our development of a new age This phase in our development of new age And here the new age, what was the human body? Human body glorified Human body is very beautiful And it's not very beautiful Human body You can see humans on this painting So God made the most beautiful human body So this is the time that we can see And this is the time that we can see So in the Renaissance So in the Renaissance The geniuses The Renaissance The greatest artists And all these people These people So in that period The biblical truth is God made human God made man To rule the earth This thing changed That in that period That in that period We had to read That God made human To rule the world To rule the world Okay But this was wrong That human To rule the world To rule the world To rule the world Not rule the world To rule the world It was implied that man was God's representative on earth If that man was only one of the vale One of the Volts And no one had any business To hurt another's law One of the world Letless point the need To rule the world Ain't able an animal People were to rule the world But they did not Let парate In the Renaissance period We read That laffed it That being it So it seems to be यूरोप के changes का sea voyages, अब ये sea voyages बोलते है, तो sea voyages, अब ये voyages का मतलब क्या है, voyages का मतला है, यातरा, ठीक है, sea voyages, तो समुदरी यातराओं ने भी यूरोप को बहुत बदला, उनमें से बदलने का एक वज़े है, समुदरी यातराओं भी थी, यूरोप से दुनिया में, के cultures को देखा, तो उन्हें सी का, तो अपन देखते हैं कि sea voyages से, यूरोप में क्या-क्या चेंजा है, the renaissance experience also witnessed the great voyages of Europe exploration, the invention of a mariner compass, improvement in cartography and an innovation in ship building made long voyages not only possible but fairly safe, European merchants need to revive their languishing business generously supported the explorer, this voyages led to the discovery of not only new route but the new lands, in 1942 Columbus discovered America while the Portuguese sailor called Vasco de Gama discovered a new route, sea route to India in 1940, sorry, India in 1498, with the discovery of new trade routes and land, Europe see things with a new excitement, witnessed tremendous expansion in trade, as a result thereof, trading company proliferated in the 17th century, the East India Company was one such company that established trading outposts in many countries, okay, so this is what I have given, so this is what I have given, this is what I have given, the first line is, the renaissance period, we have witnessed many things in the Renaissance period, in the beginning, America, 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 the continent it has, India, the continent, this floor is not used for one of the places that it has a country that it isند, resurrection, Canada, the proclaimed tongue, if it isressed in the necessity, and all the T aroundfinds are established, it comes upon great material, the word Emperor's so-called ,infollowade familiar with success and said it can be true, all these several things, the pien diétound and thenPressed up common, the whole queGrandmaier went through and every sense from the time, Mariner Compass Mariner Compass मतलब क्या होता है Mariner मतलब होता है समुदरी Mariner Compass मतलब Compass होता है जो अपन हाथ में रहते हैं जिसमें अपन को North, South, East, West का direction के बारे में बताता है और वो हमेशन North की तरफ point करता है तो अपन को उससे अपन को पता रखता है कि अपना दिशा क्या है अपन कहां आगे बढ़ रहे हैं किस तरफ बढ़ रहे हैं जब उसकी खोज हुई तो समुदरी यातरा करना बहुत आसान हुआ ठीक है और कार्टियोग्राफी जो कार्टोग्राफी यहां पर लिखा है इसका मतलब होता है मैप बनाना मैप बनना शाले हो क्या कि अपन समुदरी यातरा कर रहे है तो वो लोग समुदरी यातरा जब करते थे तो साथी साथ मैप बनाना भी लगते थे बिना मैप के कहीं पे भी सफर करना बहुत मुश्किल था उस समय भी तो जैसे ही मैप बना तो अब आसान हो गया लोगों को पता लगा कि नए नए जगे जैसे कैसे जाना है कैसे जगे पहुचने के लिए कौन से कौन सा रस्ता लेना सही रहेगा कितने दिन में पहुचेंगे और नए नए तरीके से ship building नए शिब तरीके से शिब बनने लगे ज्यादा सेफ थे जो समुदर में जादा टाइम तक रुख सकते थे जो ज्यादा टाइम तक ज्यादा लोगों को ले जा सकते थे यह सब चीजों ने बहुत हेल्प करी लंबी यात्रा करने के लिए में बॉक्षिनेसमें। इंडिया की बहुत फायदा होगा इंडिया में बहुत सारा सिल्क है और यहां बेचेहां सफर शुरू करा और अलग अलग टर्क Ск mismet प्रफ चलने लगें, तो फिर यहां लिखा है कि इंडिया की खोज में थे, मगर वहां पहुचे तो तब उनको पता लगा कि यह इंडिया नहीं है, यह तो हमने कुछ एक नहीं जगा खोज ली, तो फिर उसका उनने नाम रखा अमेरिका, ओके, फिर ऐसे ही पोर्तुगीस थे, जो सेल करते-करते आये, उनने धूंडा कि एक नाम का देश है, कहां पे है, तो फिर उनको मिला एक रस्ता, जिसकी मदद से वो इंडिया पहुचे, कब 1498 में, कहां पहुचे, वासको डिगामा, कैलिकेट, मतलब यूरोप को पताया, कि यहां पे एक इंडिया नांकी कंट्री है, और उसमें जाना है, तो उसका रूट य यह है, तो कब किसने बताया, वासको डिगामा, यह कब पहले आया थे, 1498 में, अब इसके साथ यूरोप की एक नई बिसनस चाले हुआ, कि आप क्यो ना आप इस जगें, डिफरेंट डिफरेंट जगें जाया जाये, और यहां यहां जाके लोगों को समझाया जाये, कि हम य इस डिसकोवरी, दे निव लाइन रूट्स वेर फॉंड, अब इसमें क्या हुआ कि इनको बहुत सार एक्साइटमेंट होने लगा कि बहुत सारी जमीने मिली, नहीं, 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 ट्रेड मिले, नहीं नहीं तरीके से बिसनसे मिले, तो इसकी मदद से वो लोग खूब ग इसको अपने कंट्री का एक पार्ट बना लेते हैं, गयो के पास गोल्ड है, तो इसको अपन क्यते हैं, इसके लिए जो कंट्री फेमस है, क्योंना हम इन सब का, इंसे लूट ले, और इन सब को क्या बोलते है अपना बंदी बना लेंगे। इसको अपन केता हैrest候 sizi तो फिर ये लिखा है last line इसका काम था इंडिया में बिसनस करना और इंडिया और इसके साथ साथी बहुत सारे से आजुबाजु की कंट्रीस थी Singapore है और आज की टाइम पर जो अपन कहते हैं Myanmar है उसको Burma कहते थे ये लोग ने इस different countries में राज किया Cylon जो आज की टाइम में श्री लंका है उसको Cylon कहते है तो Cylon, Burma और ऐसे इसे different countries में सब पर राज किया इंडोनेशिया इन सब countries में बिटेन ने सोचा क्यों ना यहां की resources बहुत जादा है ये लोग अपन से weak है अपने technology से weak है तो इन पर अपन राज करते है तो ऐसे इनने अलग-अलग colonies बनाई और क्या था अगला चीज क्या है भाई पहले वहाँ पर renaissance आया फिर उन लोगों ने समुदरी यात्राइं शुरू करी जिससे यूरोप में change आया और क्या था अब वहाँ पर reformation चालो हुआ reformation मतलब होता है बदलाब शुरू करें उन लोगों ने तो renaissance का हर चीज से मतलब renaissance है क्योंकि उस समय लोगों की मानसिक्ता हर तरीके से बदल चुकी थी अब लोगों का हर तीजों को देखने का जरिया बदल गया था अब लोगों हर चीज को science and technology से भी देखने लगे थे धरम से हटा के चीजों को देखने लगे कि अब चीजों को वो लोगों सवाल पूछने लगे थे कि ये है तो ये है क्यों तो इस चीज ने इनको बदला और यहां पे इन लोगों ने रिफॉर्मेशन चालू करें कि बदला आपका समय है अब चीजों को हम बदलेंगे अपने इसाब से तो दे रनाइसंस गेव यह लिए लाइन पढ़ते है तो रनाइसंस गेव अमेसे फिलिप तो दे लेवल अफ लिटरेशी एन एड़ुकेशन वाइन एंफसाइजिग अपने लिए इसाब करें अब यहां पर क्या हुआ है इनके यूरोप में खूब सारे चर्चेस हुआ करते थे जो हर चीज के लौव बनाते हैं जैसे मैंने आपको पहले बताया तो अब इनने सोचा कि अब क्यों न इतना सब कुछ अपने सीख लिया है तो यह सब नियम कानून को भी बदले अब अपन यह सब नियम कानून नहीं मानेंगे जो हपन को चर्च बगेरे से आते हैं उस जमाने के जो धरम गुरुव ने जो चर्च और अलग-अलग जगे से जो नियम कानों दिये थे क्यों ना हम इसको बदले तो उसको उनने बदलने का काम किया तो वहां से ये reformation start हुआ So कब start हुआ It began in 1517 under the leader of Martin Luther of Germany When he called for reopening of the debate on a sale of indulgency He led the reformation which split Christianity into two branches अब क्या हुआ एक बार पूरा पढ़ते हैं फिर बताता हूँ The Catholic who believed in a temporal and spiritual hegemony of a Pope in Roman and a Protestant Those who believed in a form of Christianity, faith and practice that sprang from the reformation अब क्या हुआ यहां पे 1517 में ये सब शुरू हुआ किसके अंडर? Martin Luther of Germany के अंडर इनने बोला कि हम भाई धरम को नहीं मानेंगे और धरम उस समय में अलग तरीके से माना जाता था कि उस समय में कुछ लोग Pope को मानते थे Pope एक धरम गुरू होते हैं जो कृषियनों के धरम गुरू कृषियनों के कृषियनों के धरम गुरू होते हैं तो यहां से क्या हुआ? Christian में दो भाग हो गए, दो अलग अलग तुकड़े में Christianity को अब गिना गया, कुछ लोग आप Pope को मानते थे, उनको अपन कहते है Catholic, जो लोग Pope को मानते हैं, उनको कहते है Catholic, और जो लोग नहीं मानते हैं, उनको कहते है Protestant, तो यहां से एक change आया, कि अब लोगों ने बोला कि हम ध नियम या कोई कानून से हम नहीं मानेंगे, हम अपने नियम बनाएंगे, हम अपने कानून बनाएंगे, हाँ अपने इसाब से धर्म बनेंगे, और जो लोग इस बदला आपको नहीं चाहते थे, उनने बोला कि ठीक है, हम अपने वही पुराने धर्म को मानेंगे, तो उनको फिर अगला change क्या था industrial revolution अब industrial revolution क्या था अब आपको शुरू से बताऊ तो industrial revolution क्या था शुरू से देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि सबसे पहले जब लोगों ने कुछी सबसे पहले बना ही तो सबसे पहले क्या invention था वील एक फत्तर को तोड़के उनने वील का शेप दिया तो अब किसे किया हाद से किया तो इंडस्ट्रिल रेवलुशन जब आपन कहते हैं तो क्या होता है कि मशीनों का इंट्रॉडक्शन हुआ इस समय में मशीनों का इंट्रोडक्शन हुआ इस समय में कि अपन को अब चीजें जो एक दिन में जैसे कि अब आपने एक क्लूटनबर्ग प्रेंटिंग प्रेस के बारे में पीछे पड़ा था इंडस्टी का नाम यहां से आया की इंडस्ट्रियल रेवलूशन रेवलूशन मतलब अब यहां से क्रांती आएगी इंडस्ट्रियल क्रांती आगे यहां से तो in the second half of the 18th century, the manual labor-based economy of England switched over machine and industrial progress जब आपन बोलेंगे 18th century तो इसका मतलब होगा 1700 से लेके 1799 तक की बातें जो भी होगी उसको आपन बोलेंगे direct 18th century ठीक है आज आपन कों से century में जी रहे है 21st century और चल क्या रहा है 2000 एदर 2000 चल रहा है मगर आपन क्या बोलते है 21st century ओके सो और अपन से पहले जो century थी 20th century तब कब से कब तक आजा दी अपन को century में 28th century में तो वो क्या था 1900 से लेके 1999 तक ठीक है वो 20th century थी सो यहाँ पे जब अपन 18th century बोलेंगे तो इसका मतलब होगा 1700 से लेके 1799 तक ओके कहां से कहां तक 1700 से 1799 तक ठीक है इसको अपन क्या बोलेंगे 18th century अब क्या हुआ इस समय यह आदमी आथ से काम करते थे खूब सारे लेबर लोग एक machine बनाने में लग जाते थे या एक यह काम करने में लग जाते हैं अब एक machine मिल के सिर्फ एक इंसान की मदद से मशीन के पीछे एक इंसान खड़ा रहेगा, दस लोगों का काम एक मशीन करेगी, तो इससे क्या होगा, खूब सारे चीजें जल्दी बनेगी, खूब सारे चीजें आपने देखी होगी, कि यदि आप हाद से बनाने बेट हो, तो कितना टाइम लगेगा, और वोई चीजे थी मशीन बनाया, तो कितना इसीली बन गया, तो ऐसा यह जब मशीन आई, तो यहाँ पर एक इंडस्ट्री एक इंडस्ट्री एक देखने को मिला, पर एक इंडस्ट्री बेगान बिवां रखने और यहाँ पर एक इंडस्ट्री बेगान बेगान बर आपने देखी होगी, अब क्या हुआ, फिस समय आपन सब कुछ राद से बनाने लग पहले बना आते थे, तो आपन सब मशीन से बनाना लगे, में सबसे पहले अपने किस चीज में मशिनाइजेशन देखा मशिनाइजेशन अपने सबसे पहले देखा textile industry में आपने देखा था कि गांडी जी पहले च89 चला दे चौर्गा था उस से बनाया जाता था पूरे कपड़े ठीक है जब मशीन आने से पहले अब मशीन आगे तो एक चर्खा जो दस चर्खे के बराबर काम एक मशीन कर लेती थी तो अब लोगों ने प्रिफर करा कि मशीन से बनाएंगे तो सबसे पहले किस में आया मशीन सबसे पहले आया मशीन टेक्स्टाइल में textile में सबसे पहले machines बगरे introduced हुई कि अब जो कपडे थी जो बनने में दो दिन लगता था चॉरख'Mas imam बहुत टारिन लगता था अब उस चीज को बनने में machine के दारह जल्डी से जल्डी बनााके और एक दिन मैं 10 कपड़े वह बनाया जा सकते थी जब की पहले 10 दिन में एक कपड़ा बनाया जाता था, okay, so before this, सब कुछ मंना लिखाया है, before this, सब कुछ हाथ से बनाया जाता था, everything, मंना, good's were made, handmade, the merchant supplied the piece and family with raw material, अब जो merchant थे, जो businessmen थे, वो क्या करते थे, गरीब किसानों को raw material देथे, जैसे कि कपड़े बनाने के लिए धागा, कपड़े बनाने के लिए कॉटन, सिल्क, यह सब चीजे मर्चंट जो थे वो पीसंट को दे रहे थे और इनको क्या करते थे इन से बोलते थे कि आप बनाओ और हमको फिनिश गुड दो, ठीक है, जिल्लियली बनाने के चक्कन में, तो उन लोग को दिया जाता था, तो यह लोग जब बनाते थे, तो यह जो सिस्टम था, जो बिसनसमेने को पसंद नहीं आए, कि बहुत टाइम लगता है, और कुछ कमाई भी नहीं है, तो इससे क्या हुआ, इस सिस्टम में, जब इंडस्रिलाइशन शुरू हुआ, तो यह सिस्टम खळगा बिलकुन हुआ और इसने भात हल प्लकिया, FC तो, घूस by the end of the 18th century, the rich merchants set up factories, installed machine and started making mass product, machine-made goods. this shift from a manual much system to the machine system is known to be industrial revolution further invention such as railway the telegraph electricity etc magnified both its impact and its ability to influence the future course of world history England was the first country to develop the factory England was the first country to develop the factory system the use of machine first beginning England the invention of the spinning Jenny a new kind of loom and steam power was vastly increased the mechanized production of cotton cloth in England thus was laid the foundation of the mech of foundation of the industrial revolution that started in England and spread throughout the world it continued today under the label of industrial development so it's not yet that the rich merchants have started to install the factory now we said we will install the factory when there is one machine then we will install it with 10 machines so if one machine was working with 10 machines then we will install it with 10 machines so now 100 people will do it with 10 machines okay so what will happen to this 10 times of work okay so where did it start? to start Natal so here i will start the manufacturing power first when the industrial revolution world first start England this very first fabrier what된 factries was first our only shows this fabrier up this is a must spinning Jenny from which in a a fiction of कैसरा हैस कि इनने कर दिक आने के बाद अप कपड़ों को बनाने के लिए घंटों में वह creates आप काम काम हो सकता है जो काम महीनों में होथ वो काम अब भंटों में हो जाता है, यह spinning jenny आने के बाद, यह एक machine का नाम है spinning jenny, ठीक है, a new kind of loom, अब इससे क्या हुआ, एक steam engine भी बनाये, अब steam engine के मदद भी ली गई, कि इंसान कितना भी यूस करेंगे, engine बनाया गया, जो गाड़ियों में engine होता है, वैसा एक engine लगा द इंग्लेंड में produce हुए, ठीक है, इससे इंग्लेंड में क्या चाले हुआ, industrial revolution, कि आज तक दुनिया को यह पता ही नहीं है, दुनिया हाथ से कपड़े बना रही है, वो कपड़े महेंगे मिलते हैं, क्योंकि यदि आप सोचो, आप किसी tailor के पास जागे बोलोगे, कपड़े सिलने में कितने दिन लगेंगे, दस दिन लगेंगे, तो उसके जादा पैसे लेता हूँ, और कोई कपड़ा सिलने में एक दिन लगेगा, तो वो बोलेगा, इसके कम पैसे दे देना, क्योंकि उसको एक दिन में सिलने लगता है, और जो कपड़े को जादा टाइम लगता है सिलने के लिए उसके लिए वह ज़्यादा पैसा लेता है तो अब जब मशीन है जली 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 चीज़ों को बनाने लगी थी तो चीज़ों की कॉस्ट भी कम हो गई थी तो दुनिया को जब यह से पता नहीं था दुनिया में जब कपड़े इतने महंगे थे तो यूरोप में चीज़े से मशीनों से बनने लगी जिसके मदद से कपड़े हो गए बहुत सस्ते तो दुनिया इंग्लेंड के कपड़ों को पसंद करने लगी अब हर आदमी अफोर्ड कर सकता था कपड़े लेना तो कहां से लेता था इंग्लेंड से लेता था क्योंकि इंग्लेंड में क् स्टार्ट हुआ इंडस्ट्रियल रेवलूशन, मतलब इंडस्ट्रियल क्रांती चाले हुए, क्रांती का मतलब होता है बहुत बड़ा चेंज चाले हुए, जिससे वर्ल्ड अब इंग्लेंड की तरफ देखने लगा, की भाई हमें कपड़े कहां से मिलेंगे, इंग्लेंड से मिलेंगे, ठीक है, तो this continued today under the label of industrial development, आज भी industrial revolution की बात होती है, तो अपन कहां देख, क्या आप बात करते हैं, यह है spinning journey, यह machine के बारे में जो मैं बात कर रहा था है, यह है spinning journey, तो यह काम होता है, यह machine होती है, पूरी ऐसे machine से बन जाते हैं, जिसमें कपड़े बनाने के लिए आपन को सिर्फ धागे धागे जोडने पड़ते हैं, और यहां से सीधा कपड़ा बन के अपन को मिल जाता हैं, ओके, सो अब अपना है next topic, American Bar of Independence, यह अपन पढ़ेंगे next class में, आप तब तक आज जित्ता भी जो भी पढ़ाया, आप इस सब को revision करें, और इस सब को revision करके रखें, एक बार खुद भी read करें, साथ-साथ, और कहीं पे भी कोई doubt है, तो आप अपने group पे इस question को डालें, और आपके doubt को clear कर देंगे, ओके, thank you.